बारह ज्योतिर्लिंग में से देवघर का एक बाबा बैद्यनाथ धाम ज्योतिर्लिंग भी है। इस ज्योतिर्लिंग में अनेकों ऐसी मान्यताएं हैं जो अन्य ज्योतिर्लिंग से खास बनाती है। माना जाता है कि भगवान भोलेनाथ की अगर विधि विधान के साथ पूजा आराधना करें तो आपके द्वारा मांगी गई कामना अवश्य पूर्ण होती है। यह एकमात्र ऐसा ज्योतिर्लिंग है जो भगवान शिव के शिखर से लेकर माता पार्वती के शिखर के बीच गठबंधन जैसे अनुष्ठान किए जाते हैं। क्योंकि सावन के महीने में सबसे ज़्यादा भक्त बैद्यनाथ मंदिर में जुटते हैं तो यह गठबंधन की अनुष्ठान भी सबसे ज़्यादा सावन के महीने में ही होती है। तीर्थ पुरोहित बताते हैं कि भगवान शिव और माता शक्ति देवघर के बैद्यनाथ मंदिर में एक साथ विराजमान है, इसलिए इस मंदिर को शक्तिपीठ भी कहा जाता है। आखिर यह क्या है गठबंधन की परंपरा और कौन लोग गठबंधन कर सकते हैं, जानते हैं देवघर के प्रसिद्ध तीर्थ पुरोहित और स्टेट पुरोहित श्रीनाथ पंडित जी से। जी, एकमात्र एक ऐसा ज्योतिर्लिंग बाबा बैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग जिसमें माता पार्वती और भगवान शिव की गठबंधन है। ये गठबंधन की क्या परंपरा है और कौन-कौन लोग गठबंधन कर सकते हैं?
बारह ज्योतिर्लिंग में बाबा बैद्यनाथ सती सती के साथ विराजमान है और यहाँ यहीं पर गठबंधन होता है और गठबंधन का कहीं विधान नहीं है। केवल धर्मशास्त्र के अनुसार यह गठबंधन का यही विधान है। और यह गठबंधन पति पत्नी जब आते हैं तो पति पत्नी संकल्प करके गठबंधन किया जाता है ताकि वैवाहिक जीवन, दाम्पत्य सुख, अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए यह किया जाता है। इस तरह करने से बाबा बैद्यनाथ, माता सती पार्वती दोनों प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों का कल्याण करते हैं ताकि वैवाहिक जीवन खूब बढ़िया से बना रहे।
सावन के महीने में हर रोज सौ से भी अधिक भगवान शिव और माता पार्वती के बीच गठबंधन जैसे अनुष्ठान देवघर के बाबा बैद्यनाथ मंदिर में होते हैं। यह गठबंधन का अनुष्ठान किसी अन्य ज्योतिर्लिंग में देखने को आपको नहीं मिलता है। यह गठबंधन का अनुष्ठान तीर्थ पुरोहित नहीं बल्कि प्राचीन काल से ही भंडारी समाज के लोग करते आ रहे हैं। भले संकल्प तीर्थ पुरोहित के हाथों से ही होता है, लेकिन मंदिर के शिखर पर भंडारी समाज के ही लोग चढ़कर यह गठबंधन को भगवान शिव और माता पार्वती के मंदिर के बीच बांधते हैं। देवघर से परमजीत कुमार, local18।